नमस्कार मित्रो इस वीडियो में हम साइन्स के 15 कुछिस करेंगे इन 15 परशनों का हमने online टेस्ट लिया था अब जिन्होंने टेस्ट नहीं दिया है तो कोई दिकत की बात नहीं है हम हर रईवार को साइन्स के कुछ टॉपिक्स का टेस्ट लेंगे अब आप टेस्ट कैसे देना है तो हमारे फेस्ट और इंस्टाग्राम पीज पर जाकर आप हर संडे को जो टेस्ट होगा उसके लिंक से डायक्ट online टेस्ट दे सकते हैं जिसका रिजल्ट हर मंगलवार को हम release करेंगे तो इस बार इस टेस्ट में कौन first second थड़ आये तो वह भी रिजल्ट हमने इस वीडियो के एंड में देंगे पहले हम देखते हैं कि हमने जो कुशिंस दिये थे उनके सही आंसर क्या है और आंसर के साथ हम किवल 15 परस्टों को हल नहीं करेंगे बलकि हम 15 परस्टों के अंद अंदर उलेक्टों प्रोटों और नूट्रों इनकी युक्सर पूछए लाते हैं कि इलेक्तरों प्रोटों की किसने ने की थी इनका दिर्वमान के तो हमें बस खोज के लिए वैगानी को कि नाम के लिए एक लाईन याद दखने है काफी सिंपल श्चाहिए कि इंट पर ना पर कम मतलब होता है प्रोटॉन और रह का हो जाएगा रधरफोड तो प्रोटॉन की खोज की थी रधरफोड ने इस कुशिन का अंसर हमार आगया रधरफोड ठीक है और नाचे नाचे मतलब न से न्यूट्रॉन और जर से जेम्स चैडविक तो चैडविक ठीक है तो डिश्चिन और अदर फूड दोनों ने मिलकर प्रियोग के द्वारा खोज की थी प्रोटोन की तो दोनों ही आते हैं उसके लाइवार जो आप्शन देखे हैं जोहांसन और न्यूटन तो जोहांसन जो वेगनिक है वो आनुवान शिक्की के अंदर आता है जो आनुवान शिक्ता का चैप्टर लगता है कि जो मेंडल वाला था मटर की उपर दिन किया था तो इसके बारे में पूरा एक लेसन हम अलग सी करेंगे तो जहांसन से हमें बस इतना याद रखना है जह से जहांसन जह से जीन मल जो जीन सब्द है उसका नाम जहांसन ने दिया था ठीक है तो देखो जहांसन जह से सरूर रहा है नव पर खतम हो रहा है तो जीन जह से सरूर रहा है नव पर खतम हो रहा है तो सिंपल सी ठीक है जहां कितना में मान रोगता में लगता हैं तो सिद हां सांसर में याद रखना कंपड़ेगा कि ब्लोड की भियोंतेंरे वह स्थ्राइश कॉ एश्प थे ठीक तो और रख्त की धूंट होती तो करते हैं तो ऐडियन होता है इसे पादप के दिन को बौटनी कहते हैं एसे जन्तू को जूलो जी गहते प्र सुख्षमजीव को बाग होता है और अगर वैसे आपने फाइबर लगब जितने भी रेशेदार बूजन के अंदर फाइबर ही होता है या प्यूर फाइबर आपको ऐसे देखना हो तो जो गरों के अंदर में सामाने इस सब गोल खाते हैं वह सब गोल फाइबर ही होता है देन अगला परसना आता है विटामिन के अ poker के अंदर पूसा जाता है किसी विटामिन का नाम घ्रण होने वाले डीजीज मौन रहे लाक्षण हो गया या या उसका इलाज कैसे किया लाज चालता है यह कूशन हर बार पुझे आता है विटामिन को जितने भी विटामिन से घ्र तो इन सभी को easy लिए आद रखने के हम simple sacred trick वीडियो बनेंगे यहांपर कषिण का करता है कि 295-6 करनाम क्या है तो 307 चाल ग्रावίας at the ascorbic acid तो हमारा अंसर जब पुछागया है उसमें जो है उसे होता है कि अगला क्र देखा जाएक होता है ऊसिром remains करते हैं उसके अंदर जोasmus ₹ गया होता है कि थीक तो अगर लेड पैंसील लिखावा आता है इससे हम साथ फ्लेड होता है वह पैंसील या जिर हिए तुव इंट बड़क्ते हैद माट्याश पैंसिल युसको बना गया तो पैंसिल गंदर काले रंक काले रंग के अंग है उसके घृंक साथ उस का अर्फ्टाइबाने का भिज की वाज़ पींसिल की साथ घृंड टrah तो तो जो ग्रेफाइट होता है वूप एंदर होता है हुगा तो इसका नहीं होगा लेड उससे कहा जाता है पर नदौ परसना आता है पितल मिंष्र दात्व बना उता है पितल किसकी मिस्र दातु होती है ठीक तो मिस्र दात्वे भी competitive exam के अंदर काफी पूझ जाती है कुछ मिस्र दात्वे ही है जिने ही बार-बार गुमा फिरा के पूछा जाता है यहाँ पर पितल मिस्र दातु को याद रखने कि सामाने से ट्रिक हमें ध्यान रखने एक कि आमार पर दस्ता है वह जाएगा पितल की मिस्र दातु तो इस प्रकार से पितल का मिस्र दातु बना होता है इसका अगला प्रशना आता है मैनोमीटर से क्या मापते हैं मल जो मैनोमीटर होता है उससे क्या मापा जाता है गैस कादाब पानी की गहराई पानी की शुता बुकम की त तो अगर इसकी बात कीजाए तो कहीं परकार के मिटर होते हैं घैस से सम्बंदित तो हमारे इसका आंसर तो पहले हो जाएगा गैस का डाप जो एयर होती है गैसे होती है और आपने के लिए एनिमोमिटर का यूज करते हैं अगर वायू के दाब की बात कर तो वह मैनो मिटर के लाग बैरो मिटर से मापी जाती है इसके लाग पानी की गहरही की बात करें तो जो समुंदर की गहरही होती है समुंदर के पानी की गहरही उसको फैदो मिटर से मापते है या जो पानी का घनत्व कैसा है तो पानी का घनत् इसी प्रकास जो बूखंप की तीवीरता एंधे सीजमो मीटर से माप जाते सीजमो मीटर और पानी के सुदता पानी के सुदता मापनी की लिए यंतर रूप्यू करते हैं टीडीयस बोलते हैं अगला परसना आता है इंदर दनूस किसका उधारने मल जो बश्षात के बाद इंदर दनूस बनता है वो किस प्रक्रिया का उधारने विचेपन पून आंतिक प्रावर्तन अफ़रतन या सभी तो वास्त में इसका आंसर उप्रूप सभी होगा कि जब प्रकास और वायू के अ या जो रहता है उसके प्रकास के अपके करण के करते हैं तो कोई भी कीनी होते है शाए मचियों चीन्टी हो या किसी बरकाल का तो उनके horses से खाट अंसे dyed एक शोड़ा जाता है उस अमलक के कारण वहां में दर्द गानुब होता है तथा उस अमलक का नाम होता है फॉर्मिक अमलक के द्वारा होता है ना कि उनके कांटे के नुकिले पंसे कांटे के नुकिले पंसे तो वो दर्द बस हमारे सरी के अंदर परविश्च करता है जाता है लेकिन जो जलन होती ह है या कहीं बार स्कनूरा हो जाती है तो वह किसी होती हैं इसा काफिक कुषिन करको कहते हैं अ कि कि हमेटेट किसका स्क बशेЖंग कुषिस का होते हैं तो हमारा है राधा होता है होता है लोहे का इसके लावे लोहेक और भी है होते हैं जीसे है हैं सोने के सिल्वे नाइट केलवे राइट भी एस्क होते हैं तो कई एस्क के मलगी कई दातों के कितने ही एस्क होते हैं अगला प्रस्टनाता है पौद्दे के किस बाग से हल्दी प्रावद होती है मल जो हम हल्दी उप्योग करते है खाने की वो पादब का कौन सा बाग होता है तो जो हम हल्दी खाते हैं वो पादब का तना होता है इस टेम खाते है अंगला प מח़ता है कोशिका का उर्जागर किसे कहता है उर्जागर कह दीजिए अश्पल ईनर्जी हुस कहाँ से कोशिका को उर्जा मिलती है तो कोशिका को उर्जागर होता है वह उता है और यह जो एनर्जी निकलते हैं वो ATP के रूप में निकलते हैं वैसे इसे गरोग अंदर जो बिजली जो ऑज़ा चलते हैं वो उर्जा होती है ATP की फोर्म में तो माइट्रो कॉंड्रिया एटीविक फ़ॉन में और जानी कलता है। अगला परस्नाता हीं में और ग्रिफिलत में क्या समाननना है। हमने ऑपर ग्रिफिट में बात बूली थी कि- उसके हापा रूप होता है कि हीrim औरीप्रोनों और ग्रिफट ऑफुलिन। देखो दोनों ठोस होते हैं तो यह बात एकदम गलत है क्यों कि हीरा जो पर्थवी दरातल पर जो अपरूपय सबसे ठोस पदार थे तो सबसे ठोस पदार हीरा हो गया जबकि जो ग्रेफट होता है पैंसल के चौन सकंद वह काफी चिकना और अलका होता है उसको हम आथों से न तो यह भी कोई अंसर नहीं इसकार अगला परस्टाहह एक कि किससे फैलता है तो छका स्ब्सेयरो आप है जिसका नमिवैरे Canadians होता है जिसें ओर यह होता है तो यह कुशिंग हमने टेस्ट लिये थे और हर संड़े एक टॉपिक पर ह yell यह उस संड़े को मनि लिए है वह अ लगता शार सभी प्रुटार कम्पृ Corin im organize लगती उसर में लगती हो तॉंबल और छार का हम अगले रिवर को टेस्ट लेंगे। तथा पिछले रिवर को जो टेस्ट हुआ था उसके रिजल्ट के रूप में हमने जो पंदर टेस्ट लिए थे उनमें से ये है उनका रिजल्ट।